यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।
नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। फार्म बिल, इस पर इतना बवाल हो रहा है और ख़ास तौर से जो बवाल हो रहा है वो मैं देख रहा हूँ कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को लेकर हो रहा है। कहा जा रहा है कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में किसान पूरी ज़मीन, किसान की पूरी ज़मीन खा जाएगा, किसान की पूरी ज़मीन चली जाएगी कॉरपोरेट सेक्टर में, फसल भी कॉरपोरेट सेक्टर में चली जाएगी, किसान को बेचकर खा जाएगा और साथ में महंगाई भी बहुत बढ़ेगी। माननीय केजरीवाल जी का एक ट्वीट, एक, एक वीडियो मैंने पीछे देखा कि उन्होंने कहा महंगाई दो गुने, फिर चार गुने, फिर छः गुने, फिर आठ गुने, फिर ये ऐसे हो जाएगी। कुछ वीडियो सेक्शन थ्री को लेकर बताए गए हैं और कहा गया है कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग एक्ट के सेक्शन थ्री में आप देखिएगा कि वो एक अकेला सेक्शन उसको सब कुछ नस्त नाबूद कर देगा, आपको बिल्कुल क्लियर कर देगा। मुझे लगा कि वो वीडियो जो किसी ने एनिमेशन से बनाया था, आप जान ही रहे हैं कि इस आंदोलन, इस मूवमेंट के दौरान संसार की बहुत सारी शक्तियां इस पर फंडिंग कर रही हैं, तो एनिमेशन करने वाले, एनिमेटेड वीडियोस बनाने वाले लोग भी सामने आए हैं। फिल्म स्टार्स, फिल्मी दुनिया के लोग, आजकल कोविड नाइन्टीन में काम थोड़ा कम है, इसलिए यही एक कमाई का साधन बन गया। यहाँ कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग एक्ट हम आपको दिखा रहे हैं, ये चैप्टर नंबर वन है और ख़ास तौर से आप इसके सेक्शन टू में एक्सप्लेनेशन होता है, सेक्शन थ्री जिसकी चर्चा की जा रही है, हम लोग सीधा सेक्शन थ्री पर आते हैं। और मेरा मानना यह है कि अगर ये एग्रीमेंट, ये जो <clears throat> एक्ट है, ये एक्ट, एक्ट अपनी स्थिति इसी स्थिति में रहा जिसमें केंद्र सरकार ने पारित किया, तो कोई भी कॉरपोरेट सेक्टर, कोई भी व्यापारी किसी किसान के साथ कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा। मैं इस बात को श्योर कर सकता हूं कि कोई भी कॉरपोरेट सेक्टर, कॉरपोरेशन किसान के साथ कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगी, क्योंकि इस कानून में कॉरपोरेट सेक्टर के लिए सबसे ज़्यादा नेगेटिविटी है और किसान को बहुत पॉजिटिव दिया गया है। ये आ, अगर आप देखेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ जाएगा। पहली बात यह है, सेक्शन थ्री को ध्यान में रखिए। Farmer may enter into written farming agreement respect of the farming produce, terms condition ये वो सब तय कर लेगा, सप्लाई की कंडीशंस भी तय कर लेगा। अब इसमें ये तो कहा गया कि भाई जो कंडीशन हैं वो तय कर लेगा और पता नहीं क्या क्या कर लेगा, लेकिन इसमें जो प्रोविजो है, सेक्शन 3 क्लॉज 1 का प्रोविजो कहता है provided that the responsibility for compliance of any legal requirement for providing such farm services shall be with the sponsor or the farm service provider as the case may be. ये जो क्वालिटी है, ये जो प्रोड्यूस है, ये जो स्टैंडर्ड है, ये सब कुछ जो भी लीगल रिक्वायरमेंट इसकी है फार्मिंग की, फार्म सर्विसेज प्रोवाइडर पूरी करेगा। यानी कि जो स्पॉन्सर है, जो इसमें पैसा लगा रहा है, जो फार्म सर्विसेज दे रहा है, ये उसकी जिम्मेवारी है, किसान की जिम्मेवारी नहीं है कि वो उसकी क्वालिटी को मेंटेन करे, ये उसकी जिम्मेवारी है। फिर से मैं कहता हूं, provided that responsibility for compliance of any requirement for providing such farm services shall be with the sponsor or farm service provider at the case may be. ये उसकी जिम्मेवारी है कि वो ये सारी सर्विसेज प्रोवाइड करेगा। फार्म सर्विसेज को लेकर इसमें जो शेयर क्रॉपिंग होती है, शेयर क्रॉपिंग हम लोग कहते हैं बटाई में खेती करता है किसान, उन्होंने कहा है कि वो भी एग्रीमेंट का पार्ट होगा। जो बटाई पर किसान करता है उसका फिक्स शेयर रहता है। फिक्स शेयर मतलब कोई 50% पर, 30% पर, 25% पर लोग जो काम करने वाले लोग हैं कॉन्ट्रैक्ट पर लेते आए हैं अभी तक और वो, अ, उस फसल को प्रोड्यूस करते हैं, वो भी एग्रीमेंट का पार्ट रहेगा। दूसरा, ये जो एग्रीमेंट है वो एक क्रॉप यानी कि एक फसल या एक साइकिल लाइव स्टॉक और मैक्सिमम 5 साल के लिए हो सकता है। मिनिमम एक क्रॉप और मैक्सिमम 5 साल। और 5 साल का अगर किया गया है तो फिर अगर वो 5 साल से ऊपर क्रॉप निकलती है तो उस समय वो लोकल एग्रीमेंट करके वो क्रॉप काटने तक यानी कि फसल के काटने तक किया जा सकता है। ये जो फॉर्म, ये, ये जो है एक्ट, इस एक्ट में सेक्शन 5 पढ़िए, बहुत कुछ क्लियर करता है। Price to be paid for the purchase of farming produce may be determined and mentioned in the farming agreement itself. In case such price is subject to variation, then such agreement shall explicitly provided for guaranteed price. अगर ये, ये जो डिटर्मिनेशन है इसमें गारंटीड प्राइस आपको बताना पड़ेगा कि मिनिमम अगर गेहूं खरीदना है तो 20 रुपए में मिनिमम खरीदना ही पड़ेगा कंपनी को, चाहे फसल कितनी ही खराब, चाहे क्वालिटी कितनी भी खराब हो जाए। और जो क्वालिटी है उसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी उसी की है जो, जो स्पॉन्सर है। हालांकि इंश्योरेंस की व्यवस्था भी है। दूसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट इस सेक्शन 5 में है, कहता है a clear price reference for any additional amount over and above the guaranteed price including bonus, premium to ensure best value to the farmers and such price reference may be linked to the prevailing price in specified APMC yard.
अब जो एपीएमसी एक्ट का मतलब मंडियों की बात कर रहे हैं, वो जो जो प्राइस है वो प्राइस इसके एडिशनल मिनिमम गारंटी तो दी ही जाती है, इसके अतिरिक्त अगर प्राइस हाइक करता है एपीएमसी मार्केट में तो फिर उसका शेयर भी किसान को दिया जाएगा। और कैसे दिया जाएगा, उसका फॉर्मूला एक बनाया जाएगा, फॉर्म फार्मिंग एग्रीमेंट के साथ वो फॉर्मूला लगाया जाएगा कि भैया हमने बीस रुपये खरीदा, अगर मार्केट में तीस रुपये हमारा बिक रहा है तो आप हमें क्या देंगे, इसका फॉर्मूला की उसका फिर हमें पचास परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट, तीस परसेंट जो भी आपने तय किया वो उनको देना पड़ेगा। ठीक, दूसरा सेक्शन सेवन पर आ जाते हैं जिसमें ये सबसे ज़्यादा उधम मचाया जा रहा है कि उसको स्टॉक करने की होगी और उसको केजरीवाल जी ने कहा कि उसको जो जो प्रोड्यूस है उस प्रोड्यूस को वो स्टॉक कर सकता है। क्या लिखा है इसमें, इसको समझने की कोशिश करते हैं। कहता है कि ये कानून, ये जो फसल होगी ये किसी भी स्टेट लॉ से परे होगी, यानी कि राज्य सरकार उस पर कानून नहीं बना सकती, सेल परचेज का मामला वो केंद्र सरकार के कानून से चलेगा। चलिए भाई, एक बात अच्छी होगी। दूसरी बात कहते हैं इसेंशियल कमोडिटीज एक्ट 1955 से ये बाहर होगा। लोगों ने कहा कि ये स्टॉक जितना चाहे मर्जी उतना कर सकते हैं, नहीं। इसेंशियल कमोडिटीज एक्ट 1955 का मतलब होता है कि एक लिमिट के बाद, एक लिमिट के बाद से मतलब आता है कि जिस समय सरकार उसको इसेंशियल कमोडिटी घोषित करती है, आवश्यक सेवाएं घोषित करती है, उस समय आप उसका स्टॉक नहीं कर सकते। हमने सुना होगा प्याज महंगा होगा तो सरकार फिर एसेंशियल कमोडिटी उसको घोषित कर देती है और एसेंशियल कमोडिटी घोषित करके उस सामान को वो निकाल लेती है और निकाल कर कहती है मार्केट में देना पड़ेगा। तो उन्होंने ये कहा कि जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के तहत किसी ने इन्वेस्टमेंट करके सामान खरीदा है और वो उसको प्रोसेस करना चाहता है, प्रोसेस करने का मतलब यहाँ पर आप जानते ही हैं कि जैसे आलू है तो उसकी चिप्स बनाना चाहता है, बहुत सारे प्रोसेसिंग एलिमेंट बन, ब-, चीज़ें बनाई जाती हैं। और अगर किसी को परचेस करना है तो वो साल भर के लिए एक फसल को परचेस कर सकता है, क्योंकि साल भर वो दालमोट बनाता है, साल भर तक वो पापड़ बनाता है, साल भर तक वो ये बनाता है और साल भर पूरे साल सप्लाई करता है। तो वो प्रोड्यूस आज खरीद लेगा, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में करेगा, मिनिमम प्राइस उसको देना पड़ेगा जो भी तय हुआ है। एपीएमसी मार्केट में अगर वो प्राइस ज़्यादा है तो उस प्राइस पर भी उसको जो रेट बढ़ रहा है उस पर को भी देना पड़ेगा। लेकिन अगर फसल फिक रही है, एकदम कुछ भी नहीं मिल रहा है, तो उसको जो मिनिमम प्राइस तय हुआ है उतना देना ही पड़ेगा, चाहे वो जहां से भी दे, चाहे उसका पूर्ण संपूर्ण घाटा हो जाए, वो करना पड़ेगा और क्वालिटी उसको खुद मेंटेन करनी पड़ेगी। इसके लिए एक फैसिलिटी की बात इन-, इन्होंने कही है और वो ये कहा है कि इसका इंश्योरेंस करवाने का अधिकार होगा। इस पर गवर्नमेंट का, स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट का जो इंश्योरेंस पॉलिसीज हैं फसल बीमा को लेकर, वो ले सकता है किसान या फिर जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है।
और एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट से इसको बाहर किया जाता है, यानी कि एस्मा इस पर लागू नहीं होगा। और जो जो एसेंशियल कमोडिटीज स्टॉक, जितना स्टॉक परमिटेड स्टॉक उसका है, जितना उसने एग्रीमेंट पर यह किया है, उतना स्टॉक रखने की उसको अनुमति होगी। वो स्टॉक सरकार नहीं निकाल सकती। सरकार क्या करे, अगर मार्केट में प्राइस बढ़ रहा है तो फिर वो विदेशों से खरीदे। हाँ, अगर मार्केट में प्राइस डबल होता जा रहा है तो फिर एसेंशियल कमोडिटीज में लाकर उसको बाहर निकालेगा, क्योंकि भाई जिसने भी वो परचेज करके रखा है, जिसने कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की है, जिसने जो फसल प्रोसेसिंग की वजह से ख़राब हो जाती, कोल्ड स्टोरेज कम होने की वजह से ख़राब हो जाती, स्टॉक स्टोर्स कम होने की वजह से ख़राब हो जाती, या किसान को धैर्य नहीं होता, वो फसल को तुरंत बेच देता है। किसान के पास इतना पैसा नहीं होता कि वो कहाँ ले जाए। ऐसी परिस्थिति में ये लोग वो जो प्रोड्यूस खरीदेंगे वो अपने पास प्रिजर्व करके रखेंगे, और वो तब तक प्रिजर्व करके रख सकते हैं जब तक एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के तहत मा जो जो मार्केट का प्राइस है वो उसकी परचेज प्राइस से डबल ना हो जाए। अगर उसकी परचेज प्राइस से डबल हो जाता है राइट रेट मार्केट का, तो सरकार पहले तो या तो इंपोर्ट करे दूसरी जगहों से और मार्केट को बैलेंस करे जैसे आज भी करती है, और या फिर वो उसका सामान निकलवा कर मार्केट में बिकवाए। आज भी वही प्रोसेस, वही व्यवस्था है जिसमें कि सरकार आलू प्याज ये वो कुछ कम पड़ जाता है मार्केट में और बहुत तेज़ी से रेट बढ़ते हैं, तो सरकार आदेश करती है कि कोई भी इतने एक, एक क्विंटल से ज़्यादा, दो क्विंटल या इतने से ज़्यादा स्टॉक नहीं कर सकता। हर एक कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करने वाले सर्विस प्रोवाइडर की अपनी एक लिमिट है, कितने एकड़ भूमि में उसने किया है वो मार्केट से, बाकी ओपन मार्केट से खरीद कर स्टोर नहीं कर सकता। उसने जो खेत में फसल उगाई है और उसने कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के तहत फसल उगाई है, उसको एसेंशियल कमोडिटीज से बाहर रखा गया है। अब आप सोचिए, एक यही उसके पास व्यवस्था है कि मार्केट कम ज़्यादा हो, उसने जो अपनी फसल उगाई है किसी के खेत में, वो फसल को अपने पास रखने का अधिकार रखता है, और जब तक उसका रेट डबल नहीं हो जाता तब तक उसको मजबूर नहीं किया जा सकता कि वो ओपन मार्केट में बेचे, क्योंकि वो प्रोसेस करके बेचने वाला है। लेकिन वो ओपन मार्केट से परचेज करके उसको स्टॉक नहीं कर सकता और उसकी अपनी लिमिट से ज़्यादा स्टॉक नहीं कर सकता। ऐसी इन परिस्थितियों में जब किसान को फुल राइट दिया गया हो, वो किसी भी समय, जिस समय उसको लगता है कि मेरे खेत में जो मैंने बोया है वो ये जो कॉरपोरेट सेक्टर है इसके मुझे एग्रीमेंट तोड़ना है, तो वो एग्रीमेंट तोड़ सकता है। जो भी उसने एडवांस लिया हो वो उसको वापस करना पड़ेगा। लेकिन जो कॉरपोरेट सेक्टर है, मतलब अगर माइनस में जा रहा है मामला और घाटे में जा रहा है, तो कॉरपोरेट सेक्टर को यह अधिकार नहीं होगा कि वो कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दे। उसको कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करना, पूरा करना ही पड़ेगा और मिनिमम प्राइस उसको देना ही पड़ेगा। जब ऐसे कानून बनाया गया हो तो क्या आपको लगता है कि कोई भी जो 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 कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करने वाला कॉर्पोरेट सेक्टर है वो किसी का खेत लेगा? क्योंकि उसको घाटे की संभावना ज़्यादा है, मुनाफे की कम है। हम सब जानते हैं कि हमारे यहाँ, जैसे मैं जहाँ पर रहता हूँ, मेरा जहाँ जन्म हुआ वहाँ आलू होता है। आलू तीन साल में, चार साल में एक बार अच्छी फसल बिकती है, बाकी दो साल या तीन साल वो मार्केट में एवं फेंकता है। किसान तभी, आलू का किसान तभी अपने बच्चों की शादी करता है, अपने घर बनवाता है जिस साल उसकी फसल अच्छे में बिक रही होती है। लेकिन उसकी फसल अगर सस्ते में बिक रही होती है तो वो दो साल या तीन साल अपने बच्चों की शादी भी नहीं करता। ये मार्केट का ट्रेंड है। अब आप ऐसे समझ लीजिए कि मिनिमम प्राइस पर अगर खरीदना पड़ेगा ही तो व्यापारी इसमें रिस्क क्यों लेगा? पहली बात तो यह है पेरिशेबल आइटम है, पेरिशेबल मतलब खराब होने लायक आइटम है, तो वो रिस्क क्यों ले? इतना पैसा भी लगाए, वो कॉन्ट्रैक्ट से बंधा हुआ भी है, कॉन्ट्रैक्ट किसान तोड़ भी सकता है, मिनिमम प्राइस उसको देना ही पड़ेगा। प्राइस अगर बढ़ता है तो उसका एक परसेंट शेयर उसको देना पड़ेगा। एपीएमसी मार्केट में जो प्राइस चल रहा हो वो प्राइस अगर फॉर्म जिसने खेती करवाई है या जो सर्विस प्रोवाइडर है, जो कॉर्पोरेट सेक्टर है, उसके प्राइस से ज़्यादा होता है तो उसका डिफरेंस भी उसको देना पड़ेगा। और फिर वो खरीदने के लिए मजबूर है। और जो क्वालिटी वगैरह की बात की गई है उसको भी मेंटेन करने की जिम्मेवारी स्पॉन्सर की ही है, जो पैसा लगा रहा है उसकी जिम्मेवारी बनती है कि वो समय-समय पर सॉइल टेस्टिंग करवाए, समय-समय पर फसल को चेक करवाए, समय-समय पर उसकी क्वालिटी को मेंटेन करे और उस पर इंश्योरेंस भी करवाए। ऐसी परिस्थिति में आप मुझे बता दीजिए कि इन कानूनों में कॉर्पोरेट सेक्टर में सामान्य कॉर्पोरेट सेक्टर तो उतर नहीं सकता, बहुत हिम्मत वाले कॉर्पोरेट सेक्टर होंगे जो इसमें उतर कर आएंगे, और अगर ये उतर कर आते हैं तो घाटे की संभावनाएं ज़्यादा हैं, मुनाफे की कम है। इसलिए कॉर्पोरेट सेक्टर से कोई भी आवाज़ इस पर नहीं उठ रही है इस बात पर। हाँ, किसान का लाभ इसमें होगा, इसलिए कुछ जो कॉन्ट्रैक्टर, जो, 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 जो किसान पीछे से, हरियाणा पंजाब का जो किसान है, जिसको, जिसको हम अड़तिया वर्ग भी कहते हैं, उसको तो परेशानी हो सकती है। और सबसे खास बात इस कानून की ये है कि ये जो वर्ग है ये कोई किसान, किसान का भला चाहने वाला वर्ग नहीं है। मैंने टिकैत के बारे में बताया था कि महेंद्र सिंह टिकैत के पास आठ बीघा ज़मीन हुआ करती थी, आज राकेश टिकैत के पास साढ़े तीन सौ बीघा ज़मीन है और सात या छः पेट्रोल पंप हैं, ऐसा लोगों ने बताया, ओपन स्टेटमेंट है। तो आप मुझे बता दीजिए किसान इतना ज़्यादा लाभ कैसे ले सकता है? मेरे घर में, मेरे परिवार में, मेरे जानने वाले, और मैं तो किसान का बेटा हूँ, इसलिए हमारे घर में तो इतनी लंबी पिछले बीस साल या तीस साल में इतनी प्रॉफिट हमको नहीं हुई कि आठ बीघे से हम साढ़े तीन सौ बीघा बना लें और सात पेट्रोल पंप खोल लें। लेकिन राकेश टिकैत के पास ऐसा ही है। इसलिए ये सब कुछ जो भी चल रहा है, मुझे लगता है कि ये कॉर्पोरेट सेक्टर का इसमें लाभ हो सकता है, अगर वो कायदे से करेगा तो लाभ हो सकता है, लेकिन लाभ की गुंजाइश थोड़ी कम है। इसलिए ये पूरा का पूरा प्रोपेगेंडा जिस प्रकार से चल रहा है, मुझे लगता है कि हम सबको ध्यान देना चाहिए। Thank you very much.
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड क्लासेस का लाभ ले सकता है।